Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं शेयर करने जा रही हूँ बहुत ही एक नई parle g बिस्कुट से बनने वाली एक मिठाई की recipe. तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। और ये जो मिठाई है बहुत ही कम सामान में बनकर तैयार हो जाती है और खाने में उतना ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने दस रुपए वाले एक parle g biscuit लिया है। तो सबसे पहले हम packet से सारे बिस्कुट को निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे बिस्कुट को एक प्लेट में निकाल लिया है। तो अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो चलिए गैस की ओर। तो यहाँ पर मैंने एक पैन पर ऑयल डाल दिया है। तो ऑयल जो है अब हमारी मीडियम गर्म हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और एक एक करके सारे parle g biscuit को हम ऑयल पर डाल देंगे और इसे हम बस एक से दो मिनट के लिए हल्का सा बिस्कुट को फ्राई कर लेंगे ताकि बिस्कुट का जो कलर है वो थोड़ा सा चेंज हो जाए। तो बिस्कुट को फ्राई करने से बिस्कुट का जो टेस्ट है वो और भी ज़्यादा बढ़ जाएगी और जो मिठाई है वो उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो बस इसे हम एक से दो मिनट के लिए बिल्कुल लो मीडियम फ्लेम में बिस्कुट को फ्राई कर लेंगे ताकि बिस्कुट का जो कलर है वो चेंज हो जाए। और जब एक साइड से बिस्कुट जब फ्राई हो जाए तब हम इसको पलट देंगे और दूसरी साइड को भी हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो बिस्कुट है वो दोनों साइड से फ्राई हो चुकी है। इसका जो कलर है वो भी चेंज हो चुकी है। तो अब हम एक एक करके सारे बिस्कुट को फिर से निकाल लेंगे एक प्लेट में। तो इसी तरीके से बाकी बचे हुए बिस्कुट को भी हम फ्राई कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे बिस्कुट को फ्राई कर लिया है और इसको एक प्लेट में निकाल लिया है। तो अब हम बिस्कुट को छोटे-छोटे टुकड़ों में पहले तोड़ लेंगे। उसके बाद एक मिक्सचर ग्राइंडर जार पर सारे बिस्कुट को डालकर हम इसका एक पाउडर बना लेंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे बिस्कुट को एक मिक्सचर ग्राइंडर जार पर डालकर मैंने इसको बिल्कुल फाइन पीस लिया है। तो अब हम लेंगे एक पेन और पेन में डाल देंगे हम चीनी। तो यहाँ पर मैं चीनी जो है वो थोड़ा सा कम यूज़ करूँगी, लगभग तीन बड़े चम्मच, क्योंकि जो बिस्कुट है वो ऑलरेडी मीठा है और इसके ऊपर अगर और भी ज़्यादा मीठा डाल दूँगी तो आप बिस्कुट को खा नहीं पाओगे बाद में। तो इसीलिए मैं बस तीन बड़े चम्मच यहाँ पर मैं चीनी लूँगी और फिर इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा पानी, क्योंकि अब हम इसका एक चाशनी बनाएंगे चीनी का। तो अब हम चाशनी जो है उसे दो तार वाली चाशनी हम बनाएंगे। तो गैस की जो फ्लेम है उसे मीडियम रखेंगे और लगभग इस तरीके से चलाकर दो से तीन मिनट के अंदर हमारी जो दो तार वाली चाशनी है वो बनकर तैयार हो जाएगी।
तो दो से तीन मिनट होने के बाद यहाँ पर जो चीनी है वो अच्छी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। तो चलिए चेक कर लेते हैं जो हमारी चाशनी है वो बनकर तैयार हुआ है कि नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो तार वाली चाशनी हमारी बनकर तैयार हो चुका है। तो चलिए नेक्स्ट प्रोसेस की ओर। तो यहाँ पर हमारी चीनी की चाशनी बनकर तैयार है। तो अब हम चाशनी में डाल देंगे हमारे पिसा हुआ बिस्कुट को। तो चीनी की चाशनी में पिसा हुआ बिस्कुट डालने के बाद फिर हम अच्छी तरीके से बिस्कुट में चीनी की चाशनी को मिक्स करेंगे। उसके बाद ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच milk powder. Milk powder डालने से हमारी जो मिठाई है उसकी जो टेस्ट है बहुत ही बढ़िया आएगी, आप भी डालिएगा ज़रूर। तो milk powder डालने के बाद अब हम अच्छी तरीके से milk powder को बिस्कुट में चलाकर मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी जो आ, बिस्कुट है वो थोड़ा सा ड्राई नज़र आ रही है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर थोड़ा सा हम लिक्विड जो दूध है वो डाल देंगे, लगभग दो तीन चम्मच। तो दूध ऐड करने के बाद अच्छे से बिस्कुट की पाउडर में हम दूध को मिला देंगे और अब हम इसे बस मीडियम फ्लेम में एक मिनट के लिए इसी तरीके से चला लेंगे। तो एक मिनट के बाद आप देख पाओगे जो बिस्कुट है वो एक दूसरे में बनने लगी है, मतलब कि जो बिस्कुट है वो एक दूसरे में बाइंड होने लगी है। आप देख सकते हैं जो हमारी जो पाउडर है वो भी थोड़ा सा चिपचिपा होने लगी है। तो इसका मतलब है कि हमारी जो ये बिस्कुट की जो मिश्रण है वो बनकर बिल्कुल तैयार हो चुकी है। तो यहाँ पर हमारी मिठाई जो है वो बनकर तैयार है। तो अब हम इसे पैन से निकालकर एक डब्बे में या फिर एक थाल में, जहाँ पर भी आप मिठाई को सेट करना चाहोगे वहाँ पर आप मिठाई को डालकर इसको अच्छी तरीके से सेट कर लीजिएगा। तो मैंने यहाँ पर एक डब्बे में आ, सारे बिस्कुट की मिश्रण को डालकर मैं इसको चम्मच की मदद से अच्छी तरीके से बिस्कुट को सेट कर लूँगी ताकि चारों साइड से ये अच्छी तरीके से सेट हो जाए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने बिस्कुट के मिश्रण को एक डब्बे में सेट कर लिया है और फिर इसके ऊपर डाल देंगे हम कुछ ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पर आप अपने मनपसंद कोई भी ड्राई फ्रूट्स ऐड कर सकते हैं और ड्राई फ्रूट्स डालने के बाद हम फिर से चम्मच की मदद से ड्राई फ्रूट्स को भी इस तरीके से हल्का हल्का दबाकर बिस्कुट में इसको भी सेट कर लेंगे ताकि बिस्कुट में अच्छी तरीके से जो ड्राई फ्रूट्स है वो चिपक जाए। तो अब हम बर्फ़ी को लगभग एक घंटे के लिए नॉर्मल टेम्परेचर में सेट होने के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छे से सेट होकर तैयार हो जाए। तो लगभग एक घंटे के बाद यहाँ पर हमारी जो बर्फ़ी है वो पूरी तरीके से सेट हो चुकी है। तो इसको निकाल लेंगे हम पहले डब्बे से।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारी जो बर्फ़ी है बहुत ही अच्छी तरीके से ये सेट हो चुकी है और डब्बे से भी आसानी से निकल चुकी है। तो यहाँ पर आप देखिए हमारी जो बर्फ़ी है बहुत ही अच्छी से बनकर तैयार हुआ है। तो चलिए आप इसको हम कट करके आपको दिखा देते हैं। तो अब बर्फ़ी को आप अपने मनपसंद कोई भी शेप दे सकते हैं, जो भी आपको पसंद है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये कट भी हो रहा है। और फ्रेंड्स, मैं एक बात कहना चाहूँगी, जो ये दस रुपये वाली पारले जी जो बिस्कुट की जो बर्फ़ी है वो इतना ज़्यादा टेस्टी बनती है कि कोई भी नहीं कह सकता कि आपने इसे घर पर बनाया है, वो भी सिर्फ़ और सिर्फ दस रुपये वाली पारले जी बिस्कुट से, क्योंकि ये इतना ज़्यादा टेस्टी है, बिल्कुल मार्केट जैसी इसका जो टेस्ट है। तो आप देख सकते हैं ये देखने में भी कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है, देख सकते हैं आप। तो चलिए सारे बर्फ़ी को हम एक प्लेट में रख लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, सिर्फ और सिर्फ एक packet दस रुपये वाले parle g biscuit से मैंने कितने सारे बर्फ़ी बनाकर तैयार किया है। और ये जो बर्फ़ी है वो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करना। ट्राई करने के बाद प्लीज़ मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना आपको ये दस रुपये वाली parle g biscuit की बर्फ़ी कैसा लगा खाने में। मुझे तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आई ये recipe. और ये parle g biscuit की जो बर्फ़ी है ये बड़ों से लेकर बूढ़े तक सबको पसंद आने वाली है। आप इसकी टेक्सचर देख सकते हैं, बिल्कुल बाज़ार जैसी ये बर्फ़ी लग रही है। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। तो अगर आज की ये parle g biscuit से बनने वाली बर्फ़ी की recipe अगर आप लोगों को अच्छी लगे तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और कमेंट भी करिएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बाय।